कोई कितनी भी पहुंच वाला हो बचेगा नहीं, मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने दिखाए तेवर। हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं बहुत बढ़िया होंगे। तो जो धांधली का प्रकरण काफी समय से चल रहा है, उसके बाद लगभग 26 गिरफ्तारियां हो चुकी हैं और जो इस घटना का प्रमुख जो मास्टरमाइंड है हाकम सिंह रावत, वो ऑलरेडी जो है एसटीएफ की पकड़ में आ चुका है। और साथ ही साथ प्रिंटिंग प्रेस से जिसने जो है दो करोड़ के पेपर लोगों को बेचे हैं अभ्यर्थियों को, वो भी जो है पकड़ा जा चुका है। उसके बाद मुख्यमंत्री धामी जी द्वारा आ, किस चीज के जो है तेवर दिखाए जा रहे हैं, आइए जानते हैं इस न्यूज में। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के पेपर लीक करने के मामले में भाजपा नेता समेत 26 लोगों की गिरफ्तारी के बाद सीएम पुष्कर सिंह धामी ने कहा, कोई कितनी भी पहुंच वाला हो बख्शा नहीं जाएगा। वहीं उन्होंने कहा कि जिन युवाओं को ईमानदारी से नौकरी मिली है उनका भविष्य सुरक्षा रखना भी सरकार की जिम्मेदारी है। आयोग की भर्तियों में पेपर लीक और अन्य गड़बड़ियों पर रविवार को भाजपा मुख्यालय में मीडिया से बातचीत में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा कि यह बहुत ही गंभीर विषय है। प्रदेश के सभी नौजवानों के रोजगार से जुड़ा मामला है। आयोग की भर्तियों में जहां भी गड़बड़ी की शिकायत प्राप्त हो रही है, वहां सरकार ने सख्त जांच के आदेश दिए हैं। कुछ मामले एसटीएफ को दिए गए हैं तो कुछ पर विजिलेंस को जिम्मेदारी दी गई है। उन्होंने कहा कि सभी मामलों में कार्रवाई चल रही है। अब तक 27 आरोपी गिरफ्त में आ चुके हैं। उन्होंने कहा कि भर्ती घोटाले में किसी को भी नहीं बख्शा जाएगा, चाहे किसी के हाथ कितने भी लंबे क्यों ना हो, कानून अपना काम करेगा। तो कुछ इस प्रकार का कहना है हमारे मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी जी का कि भाई चाहे किसी का किसी अधिकारी के साथ कोई पहचान हो या अभी उसके बाद भी उसे जो है बख्शा नहीं जाएगा, जो आरोपी है उसे जो है आरोपी ही समझा जाएगा। साथ ही साथ भर्तियों का ऐसा सिस्टम बनाएंगे कि दोबारा ऐसा न हो। मुख्यमंत्री ने कहा कि हम आगे के लिए नजीर बनाना चाहते हैं जिससे इस घटना की पुनरावृत्ति न हो। हमें अपने बेटी बेटियों की आज और कल की चिंता है, उनके वर्तमान में भविष्य का सवाल है। हमें प्रदेश में भर्ती प्रक्रियाओं का ऐसा सिस्टम बनाना होगा जिससे भविष्य में कोई इस तरह का कृत्य करने की सोच भी ना सके। नैनीताल में भी सीएम ने कहा कि धांधली के मामलों को रोकने के लिए फुल प्रूफ योजना की तैयारी की जा रही है। ये थी हमारी आज की खबर। उम्मीद करते हैं आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए ताकि आपको आने वाली हर एक लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब संबंधित खबर मिलती रहे। जल्द मिलेंगे एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।